वीडियो देखने वाले आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। आर्मेनिया और Azerbaijan की जो युद्ध चल रही थी छह हफ़्ते में, जी हाँ, इस छह हफ़्ते से जो युद्ध चल रहा था उसमें आर्मेनिया को भारी हानि हुई है। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। और इस हानि में आर्मेनिया को ह्यूज लॉसेज हुए हैं और फाइनली अब peace deal sign हुआ है। और ये peace deal इसलिए मायने रखता है क्योंकि आर्मेनिया के प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया है। जी हाँ, जिसमें आर्मेनिया को भारी हानि हुई है और इसका जश्न मनाया जा रहा है Azerbaijan में। जी हाँ, और साथ ही साथ आर्मेनिया में अब तो ये भी खबरें हैं कि वहां के जो पार्लियामेंट पे हमले हुए हैं आर्मेनिया के, और आर्मेनिया के लोगों ने किए हैं, पत्थरबाजियां की है और आर्मेनिया के जो पार्लियामेंट के प्रमुख है उनको मारा भी गया है, जान नहीं मार दिया गया है, अनकॉन्शियस बीटिंग की गई है उनको। जी हाँ, आखिर हुआ क्या है मैं इसके बारे में आज बता रहा हूं। लगभग छह सप्ताह से जो युद्ध चल रहे थे उसमें आर्मेनिया को भारी लॉसेज हुए। Azerbaijan के पास अकेले ये क्षमता नहीं थी कि वो आर्मेनिया को हरा सके। जी हाँ, नाइन्टीज नाइन्टीज के दशक के बाद से ही Azerbaijan कोशिश कर रहा था कि Nagorno karabakh का रीजन अपने कंट्रोल में ले ले आर्मेनिया से, लेकिन वो सक्सेसफुल हो नहीं पा रहा था। लेकिन चूंकि Turkey और आर्मेनिया की अदावत आज से नहीं, दस इस शताब्दी पुरानी है। जी हाँ, उस्मानिया सल्तनत के समय की है जब आर्मेनिया जेनोसाइड हुआ था। और Azerbaijan की आर्मी को Turkey ने फुल सपोर्ट किया, दिल खोल के सपोर्ट किया। पाकिस्तान ने भी मिलिशिया भेजे और Turkey ने सीरिया से भी अपने लड़ाकों को भेजा। और फाइनली उसके दम पे आर्मेनिया के बहुत सारे टेरिटरी Nagorno karabakh का जो रीजन था उसको Azerbaijan ने छीन लिया। और सबसे बड़ा अचीवमेंट Azerbaijan की आर्मी को, जो भी हो, जिसने भी सपोर्ट किया हो, Turkey तो सपोर्ट किया ही किया, Azerbaijan की आर्मी को जब आर्मेनिया का एक बहुत बड़ा रीजन, Nagorno karabakh का एक बहुत बड़ा रीजन, बहुत बड़ा शहर सुसा, सुसा शहर को कब्जा कर लिया गया, जहां Azerbaijan के आर्मी के द्वारा। और अभी क्या हुआ है कि Turkey के एक फाइटर प्लेन, Turkey के एम आई ट्वेंटी फोर हेलीकॉप्टर को Azerbaijan ने शूट आउट कर दिया। हालांकि Azerbaijan ने, सॉरी, रसिया के एक एम आई ट्वेंटी फोर हेलीकॉप्टर को, जो कि आर्मेनिया की धरती पे था, आपको जान के हैरानी होगी कि रसिया का मिलिट्री बेसेज है आर्मेनिया में। जी हाँ, और आर्मेनिया के साथ उसकी एक मिलिट्री ट्रीटी है कि अगर आप हम पे अटैक करते हो, मतलब अगर आप आर्मेनिया पे अटैक करते हो तो रसिया पे अटैक है, और रसिया पे अटैक करते हो तो आर्मेनिया पे अटैक है। ये कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जी हाँ, के तहत संधि है। लेकिन रसिया ने इस संधि को मानने से इस बार इनकार कर दिया और रसिया ने सपोर्ट नहीं किया आर्मेनिया का। और फाइनली आर्मेनिया अकेला पड़ गया, क्योंकि यूएसए में भी इलेक्शन चल रहे हैं तो यूएसए में भी मामला कुछ और है।
और कोई भी देश हेल्प करने नहीं आया आर्मेनिया को। जी हाँ, और फाइनली रसिया का जो M I twenty four helicopter था, ऑब्वियसली मिलिट्री बेस है तो हेलीकॉप्टर भी रहते हैं। फाइनली उस बेस के कारण उसका हेलीकॉप्टर एक उड़ रहा था, Azerbaijan ने शूट आउट कर दिया। और अब जाके आर्मेनिया को ऐसा लगा कि हमें कोई हेल्प करने वाला है नहीं, हम दिन प्रतिदिन, चूंकि Turkey ने खुल के सपोर्ट किया, आपको जान के हैरानी होगी कि कुछ जो ड्रोन्स थे उसको इजराइल ने दिया था Turkey को, और Turkey ने वो ड्रोन फिर दे दिया आर्मेनिया को, और ड्रोन भी यूज हुए, आ, पाकिस्तान के सैनिक भी लगे, पाकिस्तान के तरफ से सप्लाईज भी गए, ये सारी चीज हुई, जिसके कारण क्या हुआ, आर्मेनिया की सेना पिछड़ती चली गई और आर्मेनिया बहुत सारा टेरिटरी खो दिया। जी हाँ, और सूसा शहर खो दिया। और आर्मेनिया के प्रधानमंत्री ने ये खुल के बोला कि सूसा जो शहर है वो अब हमारे कंट्रोल से बाहर है। अब जाके उनको मजबूरन ये करना पड़ा, संधि करना पड़ा। रसिया ने संधि करवाया और Azerbaijan ने इसलिए भी कर लिया कि बहुत सारे टेरिटरी ऑलरेडी हाथ में ले लिया है आर्मेनिया का। और सबसे बड़ा चीज़ क्या है, आर्मेनिया का Azerbaijan का दो टेरिटरी है, दो क्षेत्र है। एक क्षेत्र जैसे आप, आप कंपेयर कर सकते हैं, हमारा क्या बांग्लादेश पाकिस्तान का पूर्वी पाकिस्तान था और पश्चिमी पाकिस्तान था। जी हाँ, और ये भी है कि पाकिस्तान मांग करता था कि टेरिटरी दे दो, यहाँ से रास्ता दे दो जहाँ से लैंड रूट से बांग्लादेश से वो कनेक्ट हो सके और पर बांग्लादेश से पाकिस्तान कनेक्ट हो सके, लेकिन तब के हमारे लीडर ने नहीं दिया, वो सरदार पटेल के कहने पे नहीं दिया या जो भी है नहीं दिया। अब क्या हुआ कि इसमें जो ट्रीटी है उसके तहत आर्मेनिया ने एग्री कर लिया है कि हम देंगे, खासकर उनके प्रधानमंत्री ने, और प्रधानमंत्री ने सोचा कि अब कोई चारा नहीं है। लेकिन जिस तरह से सेलिब्रेशन हो रहे हैं Azerbaijan में, लोग खुशियां मना रहे हैं, एक दशकों बाद आखिरकार उन्होंने आर्मेनिया को हरा ही दिया और आर्मेनिया के बहुत सारे टेरिटरी को अपने हाथ में ले लिया, Nagano का जो बहुत सारे क्षेत्र है उसको कब्जा कर लिया, और उनको रास्ता भी मिलेगा, क्योंकि उस ट्रीटी के तहत ये भी है कि उनको रास्ता मिलेगा एक, वो आर्मेनिया के धरती से मिलेगा। तो अब आर्मेनिया के लोगों ने विरोध करना शुरू किया है, जी हाँ, और पार्लियामेंट पे ये लोग हमले कर दिए प्रदर्शनकारियों ने, और उन लोगों ने ये बोला कितने घरों के फैमिलियों में छोटी जनसंख्या है उनकी, तो वो लोग इनो, इन ये बातें भी बोले कि हमारे लोगों ने जो बलिदान दिया उस बलिदान का क्या हुआ, बलिदान व्यर्थ चला गया, तो ये लड़ाई जारी रखनी चाहिए थी। लेकिन प्रधानमंत्री हैं वो और भी सोचे, कड़े डिसीजन लिए और फाइनली उनकी ये हालत हुई। लेकिन अब वहाँ उनका विरोध हो रहा है और अब तो पार्लियामेंट पे हमले पत्थरबाजी हुई है, उनके सभापति को मारा पीटा गया है वहाँ के प्रदर्शनकारियों के द्वारा, ये सारी चीज़ें हैं। खैर जो भी हो, आर्मेनिया का सपोर्ट नहीं मिला रसिया से, रसिया से आर्मेनिया को कोई सपोर्ट नहीं मिला, और इंडिया को भी आंख खोल के रसिया से कोई भी अब रसिया की तरफ देखिए, रसिया अब रिलायबल Partner है नहीं, ये सच्चाई है। और हम ये नहीं कहते कि क्या अच्छा हुआ क्या गलत हुआ, आप सोच सकते हैं, लेकिन रसिया एक रिलायबल Partner नहीं है। इंडिया को कोई भी डिसीजन में अब रसिया पे विश्वास नहीं करना चाहिए। एक जमाने में सोवियत यूनियन होता था जो अपने बात के पक्के होते थे, रसिया इस सिचुएशन में ऐसा नहीं है इंडिया के लिए। और खासकर जिस देशों के साथ भी संधि है या ट्रीटी है और जो देश सोवियत यूनियन से ज़्यादा, रसिया से ज़्यादा सटे हैं, उस देशों को एक बार अपनी पॉलिसी चेंज करना चाहिए और कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन का तो अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा। धीरे धीरे लोग बाहर आना शुरू हो जाएंगे इस ट्रीटी में रहने से फायदा क्या है। तो आप जो भी लोग मेरे को देख रहे हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर लीजिए। जय हिंद।